हलो फ्रेंड्स मैं मनीश आपका स्वागत करता हूं एम्टैक चैनल पर और आज हम बात करेंगे डिल लिंग की किस तरह से हम CNC टर्निंग मशिन पर असान सा प्रोग्राम बना के डिल लिंग का ओपरेशन कर सकते हैं तो चलिए फ्रेंड्स शू करते हैं जैसे कि आप डाइग्राम में देख रहे हैं अपने पास कोई जोब है जिसका डाया है 100 mm ठीक है और हमको इस पर 55 mm तक ड्रील करना है और अपने जो ड्रील है उसकी साइज है 10 mm 10 mm का ड्रील हम ये 55 mm तक करना है ओके चलिए फ्रेंड्स स्वाइब देख रहे हैं से आपको समझने में आशानी रहे सबसे पहले बाट करte आ एक नंबर ब्लोक की है 001 जो की होता है प्रोग्राम नूंबर ठीक है उसके बात में आता है औरгор और उसके बाद में G28 U0.0 W0.0 and of block तिन नमबर जो block है उसमें इसको read करते ही machine का जो आपका tool होगा वो home position में चला जाएगा G28 home position के लिए use होता है उसके बाद में है T0102 T means tool number 01 एक number tool होगा और दो number offset होगी यह आपकी आप अपने machine के coding tool number के coding जो भी होता है वो रख सकते हैं उसके बाद में G97 S500 M03 G97 spindle को rotation देने के लिए use होता है जैसे कि मैंने पिछली वीडियो में आपको बताया था G50 वैसे ही यहाँ पे G97 use कर रखते हैं और S means spindle speed जो होगी वो 500 rpm होगी ठीक है M03 spindle clockwise घूमने लग जाएगा धान रखें होगाने के लिए M03 ही यूज़ करें डिलिंग में M04 का यूज़ नए करें ओके फ्रेंज तो फ्रेंज मैंने पार्च नमबर ब्लोक तक आपको बता दिया ब्लोक नमबर 6 ब्लोक नमबर 6 में G00 X 0.0 Z 2.0 M08 G00 होता है rapid tool travels इसको read करते ही tool rapidly movement करता है एक्स में हम position करवाएंगे 0.0 पर क्योंकि डिल में center to center करना होता है और Z में हम जो हमारा job है उसके दो में हम आगे position करवादेंगे Z 2.0 M08 coolant on हो जाएगा वोगे फ्रेंज उसके बाद में next जो ब्लोक आता है 7 नमबर ब्लोक उसके अंदर हम use करेंगे G74 फ्रेंट G01 से भी होता है drilling का operation लेकिन यह बहुत आसान है कनेर साइकल में इसलिए G74 से मैं आपको drilling का operation करना बता रहा हम तो ब्लोक नमबर 7 जो है उसमें G74 use करके Z minus 60.0 अब अपने को जो बे जो बनाना था कितने का चाहिए था drill अपने को 55 mm का जैसा कि आपको diagram में दिख रहा है 55 mm तक हमको 10 mm का drill करना है है ना लेकिन यहां पर हम program में use कर रहे 60 mm वो क्यों कर रहे है क्योंकि drill का जो आगे का cutting edge है उसकी length जो होगी वो extra होगी उसको पूरा cover करने के लिए हम 60 mm तक ले रहे हैं 5 mm एक्स्टा 55 mm ही करना है लेकिन वो अच्छे तरह से clear हो जाए वहां पर जो cutting edge length होती है drill की उसकी वज़ए से drill छोटा ना रहे drill hole छोटा ना रहे उसके लिए 5 mm आगे तक बढ़ा देते हैं उसकी length को extra कर रहे हैं हम और actual में वो length कितनी होती drill के जो cutting edge है उसकी length कितनी होती है उसके लिए मैं अभी next video बना दूगा जिसमें आपको पता चल जाएगे कि drill की वो cutting edge length कैसे निकालते हैं ओके फ्रेंट्स तो अभी बात कर रहे हैं हम जी 74-60.0 इसको रीड़ करने से जो आपका drill होगा वो घूमते हुए माइनस में 60 उसके बाद है आर आर होता है रिट्रिक्शन 1.0 मतलब जो drill होगा एक बार कटिंग करने में एक कट लगाने के बाद में कितना पिछे जाएगा 1.0 मतलब 1 mm पिछे होगा और फिर से कटिंग करने स्टार्ट कर देगा क्यों होता है डेफ्ट टोटल डेफ्ट इन वन कट एक कट में drill कितनी गहराई तक कातेगा हमने 5 mm कर दिया है इसका मतलब 5 mm गहराई तक drill कट लगाएगा फिर all डेत्रिक्षन अरा वन पॉंट बंट गर रखा एक एमम पीछे होगा और फिर से क्टिंग करते हुए पांच में जाएगा फिर एक 헤्पने मीं पिछे होके फिर कुझज करते हुए ऐसे करते हैं 60 mm कटिंग करेगा और जो क्यों मेलियू होती है वह Macro reactor में ती ओके क्यों 5000 और फीड जीव फॉंट वन की फीड डाल दी ओके फ्रेंट्स जी सेवंटी फॉर होता है पैक ड्रिलिंग साइकल जो ड्रिल के लिए यूज होता है जैर मैंने 60.0 जो हमको विल चाहिए होती है 60 mm तक ड्रिल 55 mm के लिए ड्रिल हो जाएगा ओके इसके बाद में आर होता रेट्रिक्षन और क्यों होता है कि एक कट में एक कट में ड्रिल कितनी गहराई तक जाएगा तो 5 mm गहराई तक काटकर एक को mm पीछे जाके फिर कटेंग करेगा ओके फिर फिर 0.1 होगी तो 7 नंबर ब्लोक आपको समझ में आ गया बात करते है ब्लोक नंबर 8 नंबर ब्लोक में जी 00-100.0 इसको रीड करके जो आपका टूल होगा वो जाएड में 100.0 पे जाके खड़ा हो जाएगा इसके बाद मे दो नंबर जो ब्लोक आपको जी 00-100.0 मसीन होम पोजिशन में चली जाएगी जो आठ नंबर ब्लोक है वो सिरफ सेफ्टी के लिए यूज करते है अगर यह यूज ना करें डाइरेक्ट होम पोजिशन भी करते तो भी इतनी प्रोब्लम नहीं है लेकिन आप यूज करना जो जी 00-100.0 मसीन चैड में आगे जाके खड़ी हो जाएगी 100.0 पे और उसके बाद में होम पोजिशन टूल के होम पोजिशन में जाने के बाद में M05 स्पिंडल के स्टॉप कर देंगे 10 नंबर जो ब्लोक है 11 नंबर ब्लोक में M09 मतलब कुलेंट ओफ हो जाएगा और M30 होता ह मैंने यूज कर रखें G-Code और M-Code मैंने पुराने प्रोग्राम जो फेसिंग का और टर्निंग का जो प्रोग्राम बनाएं उनमें मैंने सब किलियरली बता रखा है अच्छे से बता रखा है आप उनको देख के अच्छे सी समझ जाएंगे ओके फ्रेंस तो इस तरह से हम अच्छे से डिलिंग का प्रोग्राम बना सकते हैं मैं एक बार फिर से रिवाइज कर देता हूं O001 एंड ब्लोक N1 एंड ब्लोक G28 U0.0 W0.0 एंड ब्लोक T0102 एंड ब्लोक G97 S500 M03 एंड ब्लोक 00 G00 X0.0 Z2.0 M08 एंड ब्लोक G74 Z-60.0 R1.0 Q5 5000 F0.1 एंड ब्लोक G00 Z-100.0 एंड ब्लोक G28 U0.0 W0.0 एंड ब्लोक M05 एंड ब्लोक M09 एंड ब्लोक M30 एंड ब्लोक तो फ्रेंड इस तरह से आप पेक डिलिंग साइकल का प्रोग्राम आसानी से बना सकते हैं G74 Z-R QF Z में जितनी डेफ तक जितनी गयराई तक आपको ड्रिलिंग करनी है वो वेल्यू R होता है रिट्रिक्शन और Q होता है एक बार में कितनी गयराई तक काटेगा रिट्रिक्शन उसके बाद दिलेगा क्यों जो वेल्यू डालने है माइक्रोन में और आफ होती है आपके फीड ओके फ्रेंड्स